यूक्रेन में फंसे करीब 20,000 भारतियों में से करीब 17,400 लोगों को एरलिफ्ट करके भारत लाया जा चुका है। यूक्रेन के पडोसी देशों से भारतियों को लाने के लिए मिशन ओपरेशन गंगा नाम दिया गया है। इसमें से हंग्री और पॉलेंड से एरलिफ्ट का काम पूरा हो गया है। इंडियन एर फोर्स ने भी ओपरेशन गंगा में हिस्सा लिया है। एर फोर्स के C-17 ग्लोब स्टार की 10 उडानों से 2056 यात्रियों को वापस लाया गया है। इधर यूक्रेन से पढ़ाई अदूरी छोड़ का जाने वाले चात्रों को हंग्री की यूनिवर्सिटीज ने राहत की पेश्क्रस की है। फसे हुए है। देखे बिलकुल एक चिंता जनक जिस तरह से यूक्रेन में युद्ध के हालात बने हुए हैं। और युद्ध के बीच जो मेडिकल के स्टुडेंट जो यूक्रेन में भारत के पढ़ रहे थे। उसमें बड़ी चिंता जनक बात है कि तकरिबन 17,000 के करिब जो इस्टुडेंट थे। उनको वतन वाप्षित हो चुकी लेकिन उनकी मेडिकल की जो पढ़ाई है वो बादी धोरी है। देखिए दरसल जगरवन 20,000 जो भारती चात्रों के अंदर 17,400 को अब तक युक्रेन से एर लिप्ट करके भारत लाया जा चुका है। लेकिन चिंता जिनक बाद यह है कि अब उनकी पढ़ाई को लेकर हाला चिंता जिनक बने हुए हैं। देखिए ओप्रेशन आकास गंगा के तहत जो हंगरी और पोलेंड से एलिप्ट करके सभी भारकियों को लाने का काम लगातार सरकार के ओर सी किया जा रहा है। साथ-साथ यूक्रेयन से पढ़ाई अदूरी छोड़कर आने वारे चात्रों के लिए हंगरी की उनिश्टीज ने राहत पेश की है। अदरसल भारत और नाइजेरिया से जो अन्य अफरीकी जेशों की छात्रों को लेकर हम जो हंगरी की विश्विद्धालियों ने एक जो राहत या इस्टुडेंट्स को दी है। जिसमें वहां पर पढ़ाई करने की जो पेशकशव की गई है। देखिए जिस तरह से यूकरेन में सीजफायर के बाद जो सुमी स्टेट मेडिकल यूविश्टी के जो चातर फांसेविद्ध थे उनको निकाला जा रहा है। लेकिन जो तकरिबन भाड़ती जो चातर थे उनको पढ़ाई के लिए अब एक बार फिर से हंगरी की जो यूविश्टी हैं उनकी और से पेशकश की गई है कि वो रहा दे लिए हलांकि देखिए जो भाड़ती जो राज़ताओं की और से भी लागातार सरकार से पहल की जा है लेकिन जिस तरह से मेडिकल इस्टुडेंट्स ने सुप्रीम कोर्ट में भी एक यार्शी का दायर की है जिनमें का गया कि भारत में कोर्स पुरा करने की उनको अनुमती दी जाए साथ साथ जो उनको तरक है कि मोज़ुदा हालातों के वेच उनके पढ़ाई को लेकर संस तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो ये थे हमारे समवादता लोकेश ओला जिन्होंने बताया कि हलाकि हंगरी की और से यूनिवरसिटी की और से ओफर दिया गया है लेकिन बड़ी चुनोती की बात ये वतन वाप सिछात्रों की हो चुकी है लेकिन अब आगे उनकी पात वाप